इस दुनिया में कोई भी बेस्ट एक्सरसाइज नहीं होती। exercises सिर्फ टूल्स होते हैं जो हम टारगेट मसल ग्रुप को ग्रो करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप मुझे कहते कि जिंदगी भर तुझे सिर्फ एक वर्टिकल पुल चूज करना है तो वो डेफिनेटली लैट पुल डाउन होता फॉर थ्री मेन रीजंस। ये एक्सरसाइज मुझे कंट्रोल सिखाती है, इस एक्सरसाइज पे प्रोग्रेस करना कन्वीनियंट है and it's easier on recovery. अब इन तीन पॉइंट्स को थोड़ा सा एक्सपैंड करते हैं। जब मैं कहता हूँ कि ये एक्सरसाइज आपको कंट्रोल सिखाती है, इट कैन, अगर आपका माइंडसेट सही है। अगर मेरा गोल जिम में लोगों को इम्प्रेस करना होता और ईगो लिफ्ट करना होता तो आज मैंने ये बैक बिल्ड नहीं की होती। अगर मेरा गोल मोमेंटम का इस्तेमाल करके चीट करके वेट को मूव करना होता तो मैंने कुछ सीखा नहीं होता। अगर आप अपने ईगो को दरवाजे के बाहर छोड़ सकते हो तो लैट पुल डाउन की जो मशीन है वो आपको अमेजिंग कंट्रोल सिखा सकती है, क्योंकि ये एक मशीन है, इसका जो मूवमेंट पैटर्न है वो फिक्स्ड होता है। Hence your force to move in one plane. ये मूवमेंट आपको उन मसल्स का इस्तेमाल करने की प्रैक्टिस देती है जो एक्चुअली वेट को मूव करने में इस्तेमाल होने चाहिए। जब से मैंने ये मूवमेंट सही तरीके से परफॉर्म करना चालू किया तब से मेरा माइंड मसल कनेक्शन बहुत इंप्रूव हुआ। बेहतर कंट्रोल डेवलप करने के लिए जब मैं वेट को नीचे पुल करता हूँ तो मैं उसे एक्सप्लोसिव तरीके में पुल करता हूँ, पर कॉन्ट्रैक्शन मिलने के बाद मैं हमेशा इसेंट्रिक पोर्शन को कंट्रोल करते हुए वेट को ऊपर लेके जाता हूँ और मैं हमेशा उस पॉइंट तक ऊपर जाता हूँ जब मेरे एल्बोज पूरी तरीके से स्ट्रेट है। इससे मुझे अपने लैट में एक अच्छा स्ट्रेच मिलता है। और मेरे पर्सनल ओपिनियन में वेट को नीचे पुल करते समय बैक में एक छोटा सा आर्च मेंटेन करना कंप्लीटली ओके है, एज लॉन्ग एज मैं ऊपर के पॉइंट पे अपने टॉर्सो को थोड़ा बहुत सीधा करता हूँ to stretch my lat. B, it's convenient to progress. Lockdown में जब सारे जिम्स बंद थे तब मेरी मेन वर्टिकल पुल की एक्सरसाइज थी द वेटेड पुल अप, क्योंकि और कोई चॉइस नहीं था। अगर हम मसल ग्रोथ की बात करेंगे तो प्रोग्रेस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है। प्रोग्रेस को हम कई अलग-अलग तरीकों से मेजर कर सकते हैं, जैसे हम कितना वेट उठा रहे हैं, हम कितने सेट्स परफॉर्म कर रहे हैं, हम कितने रेप्स परफॉर्म कर रहे हैं, टेक्निक एंड सो ऑन। जब हम वेटेड पुलअप्स की बात करते हैं तब मेरा मानना है कि उस एक्सरसाइज पे ओवर टाइम प्रोग्रेस करना थोड़ा सा इनकन्वीनियंट हो जाता है। एक बेल्ट पहन के उस बेल्ट पे चेन्स या वेट्स अटैच करके एक रॉड पे लटकना मेरे लिए ओवर टाइम थोड़ा सा इनकन्वीनियंट हो जाता है। पर लैट पुल डाउन की जो मशीन है वो ये इशू फिक्स करती है। लैट पुल डाउन की जो मशीन है वो मेरे लिए प्रोग्रेस करना बहुत ही सिंपल और कन्वीनियंट बनाती है, as simple as lowering the pin by one stack. C, it's easier on recovery. ये मूवमेंट एक मशीन एक्सरसाइज होने की वजह से मेरे बॉडी के ऊपर जो ओवरऑल थकावट या ओवरऑल फटीग होती है वो कंपैरेटिवली थोड़ी सी कम होती है। जब मैं हैवी वेटेड पुलअप्स लगाता हूँ तो एक सेट खत्म होने के बाद मेरे बैक मसल्स के साथ साथ पूरी बॉडी काफी अच्छे से लोड हो जाती है। हमेशा याद रखना, अगर आप ओवरऑल कम फटीग अक्यूमुलेट करोगे तो आपकी रिकवरी बेहतर होगी और अच्छी रिकवरी के साथ आप ओवर टाइम ज्यादा क्वालिटी वॉल्यूम कर पाओगे। And what does that mean? More gains. मैं लैट पुल डाउन के तीन सेट्स लगाता हूँ छह से दस रेप्स की रेप रेंज में और सारे तीन सेट्स में वेट को सेम रखता हूँ। जब मैं एक पर्टिकुलर वेट के साथ दस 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 ऐसे तीन सेट्स कंप्लीट कर सकता हूँ, इसका मतलब मैंने अपर लिमिट अचीव किया और मैं अगले सेशन में थोड़ा सा वेट इंक्रीज कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आज के पुल सेशन में मैंने 110 केजीज के साथ लैट पुल डाउन परफॉर्म किए नौ आठ सात ऐसे तीन सेट्स के लिए। अब मैं इस वेट को सेम रखूंगा जब तक मुझे दस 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 रेप्स नहीं मिलते। सिंपल।